हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में सीखने वाले हैं Resoning एनालॉजी का क्वेश्चन, जो कि हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, जिस प्रकार दो का संबंध बत्तीस है तो उसी प्रकार तीन का संबंध बताना है। ठीक है, कोई के तो मन में चल रहा होगा ना कि दो में हम अथी करेंगे, दो में हम सोलह से गुना कर देंगे तो सोलह दूना का बत्तीस हो जाएगा, और तीन में अगर वैसा ही करेंगे तो सोलह तिया देखिए अड़तालीस हो जाएगा। अड़तालीस कोई भी ऑप्शन में नहीं है, तो ए लॉजिक गलत है, कोई दूसरा लॉजिक लगाना होगा। ठीक है, तो दोस्तों क्या करें, आप लोग वीडियो को रोककर बनाने की कोशिश करिएगा। अगर दोस्तों देखिए देखा जाए, अगर दो का पावर अगर पाँच कर देंगे तो देखिए बत्तीस आ जाएगा, और तीन का पावर अगर पाँच, तीन का पावर अगर पाँच कर देंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ तैंतालीस आ जाएगा। ठीक है, दो का पावर पाँच का मतलब दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, मतलब पाँच बार करना है। ठीक है, आ जाएगा कितना, बत्तीस आ जाएगा। सेम वैसा ही करना है, तीन गुना तीन गुना तीन का पावर पाँच, पाँच बार। ठीक है, किसी को थोड़ा दिक्कत हो रहा होगा इसीलिए मैं बता दिया। ठीक है, तो मतलब इतना तीन, ए, तीन गुना तीन, ए, पाँच बार करिएगा तो आ जाएगा दो सौ तैंतालीस। ठीक है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। ठीक है, और एक और तरीका बताता हूँ, एक और तरीका से बनेगा ये, और दो सौ तैंतालीस ही आएगा। तो देखिए क्या करना है, अगर दोस्तों देखिए दो का अगर हम दो का स्क्वायर करेंगे तो दो का स्क्वायर चार, चार होता है, और चार का स्क्वायर करेंगे, नहीं नहीं रुकिएगा, हाँ तो देखिए दो का स्क्वायर किए तो दो दूना के चार हुआ, और चार का स्क्वायर करेंगे तो चार चौके सोलह हो जाएगा। अब यही वाला दो से गुना कर देना है इस सोलह में, तो हो जाएगा कितना, सोलह दूना के बत्तीस हो जाएगा। दोस्तों यही वाला बत्तीस देखिए यहाँ पर दिया गया है। सेम लॉजिक इसमें भी करेंगे, ध्यान से समझिएगा क्या करना है। सबसे पहले तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन तरीके नौ होगा, और फिर नौ का स्क्वायर कर देंगे तो नौ नौ इक्यासी हो जाएगा, और यही वाला तीन से गुना कर देना है, जैसे ये दो यहाँ पर दिया हुआ था वैसा ही तीन, इसी तीन से गुना करना है, तो कर देंगे कितना हो जाएगा, इक्कीस तिहाई हो जाएगा, इक्यासी तिया हो जाएगा कितना, दो सौ तैतालीस हो जाएगा। ओके, तो दोनों लॉजिक सही है। ठीक है, दोनों लॉजिक से बनेगा ये सवाल, ए इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन बनाने की कोशिश करिएगा। SSC CGL 2015 में यह क्वेश्चन पूछा गया था, जिस प्रकार y का स्क्वायर फोर से है तो उसी प्रकार v का स्क्वायर किससे होगा, किस नंबर से होगा, कोशिश करिए बनाने के लिए। ठीक है, चलिए मैं इसे डायरेक्ट सॉल्व करता हूँ, कुछ नहीं करना है दोस्तों। Y देखिए जो है अल्फ़ाबेट के मतलब शुरुआती से, मतलब ए से लेकर वाई तक कितने नंबर पर वाई आएगा, उल्टी मतलब पढ़ना है। ठीक है, जैसे ए रुकिएगा, वाई जेड ए, तो ए से पढ़ना है, उल्टी पढ़ना है, ठीक है। तो ए से देखिए जेड एक हुआ, फिर जेड से वाई हुआ दो, दो नंबर पर आया, ठीक है। तो इसी दो का क्या करना है दोस्तों, दो का स्क्वायर कर देना है, दो का स्क्वायर दो दूना के चार हो जाएगा। तो यही वाला चार देखिए यहाँ पर दिया गया है। सेम लॉजिक इसमें भी करेंगे, ध्यान से समझिएगा। मतलब अल्फाबेट्स क्या करना है, उल्टी पढ़ना है, ए बी सी डी उल्टी पढ़ना है, ठीक है। ए से लेकर मतलब उल्टी पढ़ना है, ए जेड वाई ऐसे करके पढ़ना है, ठीक है। एक्स डब्ल्यू भी ऐसे करके पढ़ना है, ठीक, ठीक है, उल्टी पढ़ना है। तो देखिए V W X Y Z A, तो ए से मतलब भी कितना नंबर पर आएगा, ए से देखिए जेड एक बार में दो तीन चार पाँच, पांचवें नंबर पर आएगा दोस्तों, ठीक है। तो यही पांचवें नंबर पर आएगा ना, तो यही पांच का स्क्वायर कर देना है, तो पांच का स्क्वायर पांच पचे पच्चीस होते हैं। यही वाला पच्चीस देखिए बी ऑप्शन में दिया है, बी ऑप्शन इसका दोस्तों राइट हो जाएगा, कुछ नहीं करना था। उल्टी एबीसीडी में मतलब भी कितना नंबर पाया रहा है, पाँच, पाँच नंबर पर, तो पाँच का स्क्वायर कर दिए। एबीसीडी अल्फाबेट के मतलब लेटर में उल्टी पढ़े ए से लेकर मतलब वाई कितना बार में आया, तो दो नंबर पर, तो दो का स्क्वायर चार, तो चार यहाँ पर था और यहाँ पच्चीस भरा जाएगा, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों ये रहा आपका तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन बनाने की कोशिश करिएगा। जिस प्रकार छः का संबंध सैंतीस है तो उसी प्रकार सात का बताना है। कोई के तो मन में चल रहा होगा ना कि छः का ना हम स्क्वायर कर देंगे तो छः छः छत्तीस हो जाएगा, अब एक जोड़ देंगे तो सैंतीस हो जाएगा, ठीक है। सेम लॉजिक अगर यहाँ भी करेंगे तो नहीं आ पाएगा, सात का स्क्वायर सात सत्ते उनचास होता है और एक जोड़ देंगे तो पचास हो जाएगा, पचास कोई भी ऑप्शन में नहीं है। ये लॉजिक गलत है दोस्तों, कोई दूसरा लॉजिक लगाना होगा। चाहे कोई सोच रहे होंगे ना कि सैंतीस के ना, रुकिएगा, कोई सोच रहे होंगे कि सैंतीस के हम दोनों संख्या को जोड़ेंगे तो सात तीन दस हो जाएगा और दस में हम चार माइनस कम कर देंगे तो छः हो जाएगा, यही वाला छः यहाँ पर दिया है। सेम अगर वैसा ही करेंगे ऑप्शन के हिसाब से तो नहीं आ पाएगा। देखिए नौ चार तेरह होता है और तेरह में क्या करना है, चार माइनस कम कर देंगे तो कितना बचेगा, नौ बचेगा, लेकिन यहाँ पर सात है। ये ए ऑप्शन में भी देखिए चार चार आठ हो जाएगा और चार माइनस कम कर देंगे तो चार होगा, लेकिन चार यहाँ नहीं सात है। नौ तीन बारह हो जाएगा, बारह में देखिए हम चार माइनस कम करेंगे तो कितना बचेगा, आठ बचेगा, लेकिन सात है, ए ओ भी नहीं होगा, डी ऑप्शन भी नहीं। तो दोस्तों मतलब सारा कोशिश करने के बाद भी मतलब नहीं बन पा रहा है, कैसे बनेगा, कोशिश करिएगा आप लोग बनाने के लिए। दोस्तों अगर देखिए किसी अन्य संख्या से अगर छः को अगर हम मतलब सात से अगर गुना करेंगे अपना से तो छः सौ बयालीस हो जाएगा और बयालीस में अपना से पाँच माइनस कम कर देंगे तो आप ही बताइए कितना बचेगा, सैंतीस बचेगा, बचेगा ना। तो यही वाला सैंतीस देखिए यहाँ पर दिया गया है। सेम लॉजिक इसमें भी करना है, इसमें देखिए सात से गुना किए तो सात से इसमें भी गुना करिए, इसमें सात से गुना किए तो इसमें भी सात से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात सते उनचास हो जाएगा। और उनचास में रुकिएगा यहाँ पर मिटा देते हैं, ठीक है।
बराबर में यहाँ सैंतीस लिख देते हैं, ओके। उनचास हो जाएगा और उनचास में क्या करना है दोस्तों, वैसा ही पाँच माइनस कम कर देंगे तो पाँच माइनस कम करेंगे उनचास में तो चौवालीस हो जाएगा। चौवालीस ए ऑप्शन में है, ए ऑप्शन इसका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ए रहा दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन। और वीडियो पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बनाइए आप लोग वीडियो को रोककर। जिस प्रकार एक का संबंध आठ से है तो उसी प्रकार सत्ताईस का बताना है। कोई के तो मन में चल रहा होगा ना कि एक में हम ना सात जोड़ देंगे तो आठ हो जाएगा और सत्ताईस में वैसा ही सात अगर जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, चौंतीस हो जाएगा ना। तो कोई भी ऑप्शन में नहीं है दोस्तों, ए लॉजिक गलत है, कोई दूसरा लॉजिक लगाना होगा। तो दोस्तों देखिए देखा जाए क्या किया गया है, चलिए अगर दोस्तों देखिए देखा जाए एक अपने आप में क्या है, एक का अगर हम क्यूब करेंगे तो एक ही होगा, समझिएगा। नौ अपने आप में क्या है दोस्तों, तो दो का क्यूब करेंगे तो देखिए आठ मिल जाएगा, दो दूना के चार और चार दूना के आठ होता है, ठीक है। तो सत्ताईस अपने आप में क्या है दोस्तों, देखिए तीन का क्यूब है, ठीक है। तो मतलब देखिए बढ़ते क्रम नंबर आ रहा है एक दो, तो तीन दो चार, अगला चार होना चाहिए, चार का क्यूब। तो देखिए चार का क्यूब अगर करेंगे तो कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा, चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ होता है, ठीक है। चार गुना चार तीन बार करिएगा तो चौंसठ मिल जाएगा, ठीक है। इसका बी ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। और देखिए SSC CGL 2015 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। ए रहा आपका पांचवा क्वेश्चन। जिस प्रकार एक का संबंध छत्तीस है तो उसी प्रकार दो का संबंध क्या होगा। पीसीएस 2015 में यह भी कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। दोस्तों कुछ भी नहीं करना है, क्या करना है, बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान। क्या करना है, एक को मतलब करके छत्तीस लाना है। इसे मैं डायरेक्ट सॉल्व कर देता हूँ, बहुत ही आसान है यार, कुछ नहीं करना है। एक में कोई भी बता देगा, एक में क्या करना है, एक में क्या करना है, पाँच जोड़ना है तो छः हो जाएगा, छः का स्क्वायर छः छः छत्तीस होता है। छत्तीस यहाँ पर देखिए दिया गया है। इसमें भी क्या करना है, सेम लॉजिक करना है, पाँच जोड़ना है। तो दो में अगर दोस्तों देखिए पाँच जोड़ेंगे तो पाँच दो सात हो जाएगा और सात का स्क्वायर सात सत्ते उनचास हो जाएगा। ये दोस्तों क्वेश्चन बहुत ही सिंपल था, कोई भी बना दिया होगा। ओके, राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। इसे बनाइएगा वीडियो को रोककर, ठीक है। काफी मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है ये वाला। देखिए जिस प्रकार सैंतालीस का संबंध पैंसठ से, से है तो उसी प्रकार उन, उनसठ का संबंध बताना है। दोस्तों यह क्वेश्चन अच्छे अच्छे लोगों से नहीं बन पाएगा, कोशिश करिएगा लेकिन बनाने के लिए आप लोग, ठीक है। SSC CGL 2014 में यह पूछा गया था।
कोई के तो मन में चल रहा होगा ना कि सैंतालीस में ना हम कितना जोड़ना होगा, अच्छा पाँच तीन आठ, यानी देखिए अठारह जोड़ देंगे तो कितना पैंसठ मिल जाएगा, ठीक है। अगर इसमें भी अगर करेंगे दोस्तों देखिए अठारह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा उनसठ, और अठारह जोड़ेंगे तो सतहत्तर हो जाएगा। सतहत्तर किसी भी ऑप्शन में नहीं है दोस्तों, तो ये लॉजिक गलत है, कोई दूसरा लॉजिक लगाना होगा। चलिए मैं इसे सॉल्व करता हूँ एक और तरीका से, ठीक है, सॉरी। चलिए अगर दोस्तों देखिए देखा जाए सैंतालीस के दोनों संख्या को अगर अलग अलग स्क्वायर किया जाए तो कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर सात का स्क्वायर, चार का स्क्वायर चार चौको सोलह, सात का स्क्वायर सात सते उनचास हो जाएगा। ओके, अगर इन दोनों को अगर जोड़ा जाए सोलह और उनचास को तो टोटल मिल जाएगा कितना, पैंसठ मिल जाएगा। यही वाला पैंसठ यहाँ पर देखिए दिया गया है, समझिएगा ध्यान से। सेम लॉजिक इसमें भी करना है, क्या करना है, उनसठ के दोनों संख्या को क्या करना है दोस्तों, स्क्वायर करना है। तो स्क्वायर करेंगे तो कितना मिलेगा, पाँच का स्क्वायर पाँच पचे पच्चीस, नौ का स्क्वायर नौ नौ इक्यासी, और दोनों संख्या को क्या करेंगे पच्चीस और इक्यासी को जोड़ देंगे उसी प्रकार, तो कितना हो जाएगा पाँच एक छः, आठ दो दस और हाँ दस, यानी एक सौ छः मिलेंगे। एक सौ छः सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोग मतलब कितने सही कर पाए। जिस प्रकार अड़सठ का संबंध एक सौ तीस है तो उसी प्रकार तीन सौ पचास का बताना है। दोस्तों क्या करें अड़सठ को कि एक सौ तीस आएगा, कोई के तो मन में चल रहा होगा ना कि अड़सठ में हम दो से गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ दुना सोलह के छः, सिलेक्ट छः दुना के बारह एक तेरह, एक सौ छत्तीस हो जाएगा, और छः माइनस कम कर देंगे तो यानी एक सौ तीस आ जाएगा, ठीक है। एक सौ छत्तीस होगा ना, आठ दुना के सोलह के छः सिलेक्ट छः दुना के बारह एक तेरह, तो देखिए छः माइनस कम कम किया तो एक सौ तीस आ गया, ठीक है। अगर इससे भी करेंगे तो नहीं आ पाएगा, तीन सौ पचास गुना दो करना है ना, तो कितना हो जाएगा, तीन दुना के छः यानी सात सौ हो जाएगा। और सात सौ में क्या करना है, छः माइनस कम कर देंगे तो कितना बचेगा, छः सौ चौरानवे। लेकिन कोई भी ऑप्शन में नहीं है दोस्तों छः सौ चौरानवे, ये लॉजिक बिल्कुल गलत है, कोई दूसरा लॉजिक लगाना होगा। अगर दोस्तों देखिए देखा जाए, बहुत आसान सवाल है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों कुछ भी नहीं करना है, क्या करना है, अड़सठ को क्या करना है, अगर दोस्तों अड़सठ के सॉरी अगर दोस्तों देखिए देखा जाए अड़सठ अपने आप में क्या है, अड़सठ दोस्तों देखिए अगर हम देखिए चार का क्यूब, यही वाला चार जो क्यूब किया वही वाला चार जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, अड़सठ मिल जाएगा। देखिए कैसे मिलेगा, चार का क्यूब कितना हो जाएगा, चौसठ हो जाएगा, और यही वाला चार जोड़ देंगे तो अड़सठ हो जाएगा। अड़सठ देखिए यहाँ पर दिया गया है। एक सौ तीस अपने आप में क्या है, एक सौ तीस देखिए पांच का क्यूब यही वाला पांच है, यानी एक सौ तीस आ जाएगा। ओके, तो तीन सौ पचास दोस्तों अपने आप में क्या है, अगर दोस्तों देखिए देखा जाए तीन नहीं तीन सौ पचास, तीन सौ पचास दोस्तों, दोस्तों देखिए देखा जाए ए, सात का क्यूब प्लस यही वाला सात है, ठीक है, तो करिएगा तो कितना मिल जाएगा, तीन सौ पचास मिल जाएगा। ओके, तीन सौ देखिए पचास दिया गया है, सेम यहाँ भी करना है। देखिए चार तो पाँच, तो यानी यहाँ छः तो सात होना चाहिए, यानी यहाँ पर छः का क्यूब, कलर चेंज करते हैं, छः का क्यूब प्लस बराबर दिया रहा है यही वाला छः, टोटल टोटल करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः का क्यूब प्लस यही वाला छः करेंगे दोस्तों तो दो सौ बाईस मिलेगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका दोस्तों क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। और SSC CGL 2015 में यह क्वेश्चन पूछा गया था, एक बार और अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है, रिपीट करके वीडियो को थोड़ा पीछे करके। बहुत ही आसान था, कोई मतलब खास नहीं था। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ये रहा दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन, कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, बहुत ही आसान है। SSC CGL 2015 में यह क्वेश्चन पूछे गए थे, थोड़ा मिटा देते हैं। किसी के तो मन में चल रहा होगा ना दोस्तों कि इसका तो आंसर साफ साफ दिख रहा है, चार चौके सोलह, एक जोड़े तो सत्रह, सात सत्ते उनचास और एक जोड़े तो पचास। दोस्तों कुछ भी नहीं किया गया है, डायरेक्ट मैं आप सभी लोगों को बता देता हूँ। चार का स्क्वायर चार चौके सोलह और सोलह में एक जोड़ दिया गया तो हो गया सत्रह, सत्रह यही वाला यहाँ पर दिया गया, सात वैसा ही किया गया, सात का स्क्वायर किया गया, सात का स्क्वायर सात सत्ते उनचास और एक जोड़ दिया गया तो हो गया पचास, पचास देखिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। आसान क्वेश्चन था, कोई भी बना देगा, ठीक है, कुछ नहीं करना था। तो सबसे पहले आप लोग बताइए कि वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और, और वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों एक मेरा और चैनल है कॉमेडी का, मंटू कॉमेडी वीडियो ऐसे करके चैनल का नाम है, जाकर देख सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।